हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा विद इन मिनट आप Aliceblue से एपीआई कैसे लें। पहले क्या था, जो Aliceblue था वो एपीआई किसी डिफरेंट वे से देता था, जिसके अंदर आपको पहले मेल करना पड़ता था, रीडायरेक्ट यूआरएल भेजना पड़ता था, जब जाके आपको एपीआई मिलती थी। और इस प्रोसेस के अंदर दो दिन भी लग जाते थे, सात दिन भी लग जाते थे, कईयों को पंद्रह दिन भी लग जाते थे। तो ये कई बार जो इस वजह से एपीआई डिले हो जाती थी और एपीआई मिल नहीं पाती थी जो Aliceblue के यूज़र हैं। और जैसे आपको पता है Fyers और Aliceblue एपीआई फ्री देते हैं, तो Aliceblue भी फ्री एपीआई देता था बट एपीआई मिल नहीं पाती थी। तो एक नया मेथड आया जिसके अंदर विद इन मिनट आप एपीआई को ले सकते हो Aliceblue की, और कैसे लेना वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप देख लीजिए, ये हमारी वेबसाइट है, आपको यहाँ आना है। या आने के बाद आपको क्या करना है, लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद आपको आपको यहाँ पर यूज़र नेम दिखेगा। तो अब ये यूज़र नेम दिख रहा है, इसे हम दिखने देते हैं। सबसे पहले आपको मोर पे जाना है। मोर पे आपको रिसोर्स दिखेगा, आप इसको रिसोर्स को पेज को ओपन करोगे। मैंने ओपन करा तो ओपन करने के बाद मेरे सामने रिसोर्स का पेज आ गया, जहां पर आपको काफ़ी सारी डिटेल मिलती है, बट मैं इसके अंदर Aliceblue से रिलेटेड आपको बताऊंगा। तो जैसे आप इस पेज को ओपन करोगे, यहाँ पर लिखा है रिडायरेक्ट यूआरएल। तो जो Aliceblue का रिडायरेक्ट यूआरएल है वो ये है, जो कॉपी करके अभी हम यूज़ करेंगे। तो अभी मैं आपको इसके बारे में बाद में बताऊंगा। और जो Aliceblue की एपीआई आपको मिलेगी वो इससे मिलेगी। तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, सबसे पहले आपको अपना Aliceblue अकाउंट लॉगिन कर लेना है। जैसे कि मेरा लॉगिन है, लॉगिन करने के बाद आपको ओपन करना है, इस क्लिक इस जो एपीआई डैशबोर्ड यूआरएल है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आप यहाँ पर पहुँच जाओगे। तो अभी क्या हुआ कि इन्होंने मेरा अकाउंट होने के बाद भी ये मेरे से लॉगिन आईडी मांग रहे हैं, तो मेरे को यहाँ पर लॉगिन आईडी डालनी पड़ेगी और मेरे पास लॉगिन आईडी है नहीं, तो मैं लेके आता हूँ, दूसरी पेज पे से लेके आता हूँ, मैं आपको फिर डेमो दिखाता हूँ। एक मिनट आप लाइन पे रहिए। हाँ जी, मेरे को क्रेडेंशियल मिल गई है। तो जैसे हम इस पेज पे आएंगे, सबसे पहले हम अपना वो जो Aliceblue का आपका यूज़र आईडी होती है वो डालेंगे। तो मेरे पास ही मेरा खुद का Aliceblue का अकाउंट नहीं है, मेरे पास यूज़र का अकाउंट है, तो वो मैंने डाला। उसके बाद हम अपना पासवर्ड डालेंगे, तो मैं पासवर्ड डाल रहा हूँ इधर Aliceblue का। उसके बाद लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है जो कि आपके होते हैं, तो मैंने अपने क्वेश्चन के जवाब दे दिए और सबमिट कर दिया। तो हमारे सामने डेवलपर कंसोल नाम से ये पेज खुल जाएगा। ये खुल जाएगा। इसके बाद आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये खुलने के बाद आपको क्रिएट ऐप करना है। जैसे क्रिएट ऐप करोगे, ये पूछ रहा है भाई आप अपनी एपीआई को क्या नाम देना चाहते हो। आप कुछ भी नाम दे दो जो आपको अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ डेमो, एज एग्जाम्पल के लिए डेमो दे दिया। उसके बाद बोल रहा है कि भाई अपना रिडायरेक्ट यूआरएल तो दो। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें फिर से रिसोर्स के पेज पे आना पड़ेगा और यहाँ पर रिडायरेक्ट यूआरएल जो पेज था इसमें ये Aliceblue से कॉपी करना पड़ेगा। जैसे ही कॉपी करेंगे ऊपर नोटिफिकेशन आ गई, कॉपी हो गया। इधर चलते हैं और उस रिडायरेक्ट यूआरएल को कंट्रोल we करके मैंने पेस्ट कर दिया। आप देख सकते हो रिडायरेक्ट यूआरएल कुछ यही है, सबका यही रहेगा Aliceblue का। और क्रिएट ऐप कर दिया। जैसे मैंने क्रिएट ऐप करा तो इसने मुझे ये सारी डिटेल प्रोवाइड करी कि भाई आपकी ऐप आईडी ये है, आपके अकाउंट का नाम डेमो है और आपकी सीक्रेट की ये है। ठीक है जी, ये डिटेल एक ही बार मिलेगी, इसके बाद आपको ये दिखेगी भी नहीं हिस्ट्री के अंदर कि आपकी क्या थी। आप मल्टी एपीआई क्रिएट कर सकते हो मल्टी टाइम, कि आज मेरी इस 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 रिडायरेक्ट वाले के साथ कर रहे हो, कल को कोई और बॉट यूज़ कर रहे हो तो उसका यूज़ कर सकते हो। विद इन सेकेंड आप ये चीज़ें कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसको ऐप आईडी को कॉपी करूँगा। अब nextlevelbot की वेबसाइट पे आऊँगा मैं और अपना जो लॉगिन मैंने करा था अपने यूज़र नेम पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं इस पे क्लिक करूंगा मैं अपने डैशबोर्ड पे आ जाऊंगा। ये यूज़र का डैशबोर्ड है जो कि लॉगिन करने के बाद ही शो होता है। यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में जाओगे, यहाँ पर आपको एपीआई क्रेडेंशियल मिलेगी, आप इस पर क्लिक करोगे। मैंने क्लिक करा, जैसे मैंने क्लिक करा मेरे को इतने सारे ब्रोकर दिख रहे हैं जिनको हम सपोर्ट करते हैं। तो अब आपको क्या करना है, अपने ब्रोकर पे क्लिक करना है, ऐड एपीआई। ये ऐड एपीआई जब भी ऐड होगी जब आपने पेमेंट कर रखी होगी। पेमेंट मतलब आपने 499 का प्लान ले रखा होगा हमारा, जब भी आपकी ये एपीआई ऐड होगी। तो आपको क्या करना है, मेंबरशिप में जाना, चेक करना है कि मेंबरशिप का प्राइस क्या चल रहा है। अभी जो चल रहा है 499 चल रहा है इंडियन मार्केट के लिए, तो आप इसे ऐड कर सकते हो। तो अभी के लिए हम इसको नाम देंगे। नाम देने के लिए आपने जो वहाँ नाम दिया था वही दे सकते हो, डेमो, और या और कुछ भी दे सकते हो, वो आपकी मर्जी है। उसके बाद हम इस पेज पे जाएंगे और हम ऐप आईडी को कॉपी करेंगे जो कि मैंने पहले ही कर ली है, और इसको यहाँ डाल दूंगा। ठीक है जी, अभी मैं आपको ये चीज़ें ब्लर करके इसलिए दिखा रहा हूँ कि वो किसकी अकाउंट की आईडी है। उसके बाद हम डेवलपर दोबारा जाएंगे और सीक्रेट की कॉपी करेंगे और इसको भी यहाँ डाल देंगे। जैसे हम इसे डालेंगे और हमने मेंबरशिप ले रखी है, ऐड सेव करेंगे तो ये हमारा नीचे डेमो नाम से एक ए, वो बन जाएगा। ये देखिए डेमो नाम से हमारे पास एक एपीआई क्रेडेंशियल बन गई। तो अब हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले एक्टिवेट करना है। जैसे हम एक्टिवेट करेंगे तो हमारी एपीआई एक्टिवेट हो गई, मतलब एक्टिवेट नहीं होगी, हमारे सिस्टम पे एक्टिवेट हो गई। अब हमें डेली कनेक्शन बनाना है। मॉर्निंग में सुबह सात बजे के बाद, सेवन ओ क्लॉक के बाद आप कनेक्शन बना सकते हो और ये फिर वन डे सेशन वैलिड रहता है, one trading day session valid रहता है। आप पूरे दिन आप ऑर्डर लगा सकते हो, आपका पीसी बंद हो चालू हो डजन मैटर, आपके अलर्ट्स आएंगे, ऑर्डर लगते रहेंगे। तो कनेक्शन बनाने के लिए क्या करना है, आपको अपने Aliceblue का अकाउंट लॉगिन कर लेना है, जैसे कि मेरा पहले से है। और मैं जैसे कनेक्शन पे क्लिक करूंगा तो मेरा कनेक्शन बन जाएगा विथ न्यू एपीआई। तो सबसे पहले जब आप कनेक्शन बनाते हो तो ये आपसे पूछता है कि भाई ऑथराइजेशन मांगता है कि आप अपनी पावर दे रहे हो उसे, तो मैं ऑथराइज कर देता हूँ कि भाई मैं अपनी पावर दे रहा हूँ कि हाँ मैं ऑर्डर, तो फर्स्ट टाइम ऑथराइज दे दिया। तो जब आपके सामने ये, ये चीज़ दिखेगी successfully connected API, it's mean कि अब आपकी एपीआई कनेक्ट हो गई। अब आप कोई भी ऑर्डर लगा के देख सकते हो। ऑर्डर लगा के देखने के लिए आप क्या कर सकते हो, मैंने वीडियो बना रखी है, उनके अंदर देख लेना ऑर्डर कैसे लगता है और ऑर्डर लगा के देख सकते हो। एज एग्जांपल के लिए मैं एक डेमो दिखाता हूं कि डायरेक्ट आपको लगा के देखना है तो कैसे देखोगे, लेटेस्ट अपडेट के साथ दिखा रहा हूं आपको। तो आपको क्या करना है, आपको अपने डैशबोर्ड पे जाना है और यहाँ पर सेंटेक्स जनरेट पेज को ओपन करना है। ये सेंटेक्स जनरेट, एक सेंटेक्स है एक सेंटेक्स जनरेट है, तो सेंटेक्स जनरेट पेज ओपन करना है। मैंने ओपन करा।
ओपन करने के बाद आप चेक करना चाहते हो कि मेरी एपीआई कनेक्ट है नहीं है, उसके लिए बता रहा हूँ, नहीं तो आप डायरेक्ट Tradingview से भी ट्रिगर करा सकते हो। Aliceblue पे जाना है। Aliceblue पे जाने के बाद रेगुलर ऑर्डर लेना है। रेगुलर ऑर्डर लेने के बाद यहाँ पर एक इंस्ट्रूमेंट टोकन डालना है, इसकी वीडियो मैंने बना रखी है। तो इंस्ट्रूमेंट टोकन में तीस पैंतालीस डाल देता हूँ यहाँ से कॉपी करके। तीस पैंतालीस का मतलब एस बी आई है। और एन एस सी डालना है, क्वांटिटी वन डालना है, बाय करना है, market order, intraday, generate code. जैसे ही आप ये सारी चीज़ें करोगे तो आपके पास सामने सेंटेक्स आ जाएगा और इसको आप वेबहुक यूआरएल से हिट करा सकते हो। इसकी भी वीडियो बना रखी है मैंने, आपको कॉपी करना है, Tradingview पे जाना है, वेबहुक यूआरएल से हिट करवा देना है। बट आप चाहते हो मैं Tradingview से नहीं, अभी यहाँ से चेक करना चाहता हूँ, तो आप सेव सेंटेक्स करोगे। जैसे सेव सेंटेक्स करोगे यहाँ लिखा आ जाएगा सेंटेक्स सेव्ड। आप अपने डैशबोर्ड पे जाओगे और यहाँ जाके और यहाँ पर एक Option है ऑर्डर टेबल, आप इस पर क्लिक करोगे और इसे ओपन करोगे तो जैसे जो आपने सेव सेंटेक्स करा था वो आपको लेटेस्ट में ऊपर कॉलम दिख जाएगी, जैसे कि आपको यहाँ दिख रही है। मैं इसे ऑन करूंगा। ऑन करने के बाद यहाँ पर एक हिट का बटन आएगा। तो मैं सबसे पहले आपको दिखा दूं, मैं रिफ्रेश करता हूं अपना Aliceblue अकाउंट। तो यहाँ देखोगे कंप्लीट ऑर्डर के अंदर छह ऑर्डर है, जो लास्ट ऑर्डर लगा है वो लगा है यहाँ पर एनटीपीसी का। तो मैं अब ऑर्डर बुक पे जाता हूँ और मैं इसे हिट करता हूँ। जैसे मैं इसे हिट करूंगा और इधर आऊंगा तो ये देखिए मेरा ये ऑर्डर लग गए। अभी मेरे दो ऑर्डर लग गए एसबीआई के, जबकि एक लगना चाहिए था। इसका भी रीजन बता देता हूँ, क्योंकि मेरे पास जो Aliceblue की एपीआई है एक ही अकाउंट की, वो दो, आ, दो एपीआई ऐड कर रखी है। एक तो मैंने आपको डेमो के लिए ऐड करके दिखा दी, दूसरी पहले से मैंने ऐड कर रखी थी, दिखा देता हूँ। ये वाली कहाँ गई, ये रही। दूसरी मैंने ये एक्टिव। तो मेरे दो ऑर्डर इसलिए लगे कि मेरी दो एपीआई एक्टिवेट है और दोनों से ऑर्डर जा रहे हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक एपीआई को डीएक्टिवेट कर देता हूँ, क्योंकि आप मल्टी अकाउंट भी यूज कर सकते हो इसके अंदर। तो मैंने एक डीएक्टिवेट कर दिया, मेरे पास एक ही एक्टिवेट है तो मेरा एक ही ऑर्डर जाएगा। तो जैसे हम देख सकते हो पहले हमारे पास छह ऑर्डर थे, फिर आठ हो गए, क्योंकि दो ऑर्डर लगे, दो एपीआई एक्टिवेट थी। अब मैं क्या, अब मैं जो हिट करूंगा ऑर्डर, ऑर्डर बुक पे जाता हूँ और हिट करता हूँ, तो अब मेरा एक ही ऑर्डर लगेगा। ये देखो नो ही लगा, क्योंकि अभी एक ही एपीआई एक्टिवेट है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो आपकी एपीआई कनेक्ट है नहीं कनेक्ट है। Thank you for watching this video. इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन है आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के कमेंट में बता सकते हो और अ, हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर आपको इस, अ, कोई भी क्वेरी होती है आप पूछ सकते हो। Thank you for watching this video and bye.
Come take my hand and see the world around you. The time is right, just let the light surround you and step out.